ओम शांति।
अगर ऐसा विधि का विधान नहीं होता तो फिर ये उलाना देते कि ब्रह्मा को ही क्यों पहला नंबर बनाए, हमें भी तो बना सकते। इसीलिए यह ईश्वरीय विधान Drama अनुसार बना हुआ है। ये देखो कितना विशेष पॉइंट है। कहीं पूछते हैं कि Brahma baba ही क्यों, हम सब भी उनके सामने सेम वैसे ही बच्चे हैं, दादियां ही क्यों, महारथी ही क्यों, सबकी अपनी अपनी हिम्मत रखने के आधार पर ही उन्हें मदद मिली है, जिसके आधार पर ही उन्होंने ये तय किया है कि मैं कौन सी आत्मा हूं। वरना तो हम सारे एक समान ही दिखते हैं, उसी शरीर के अंदर हैं, लेकिन आत्मा कौन सी है ये किसी को नहीं पता। तो ये उसकी मनसा वाचा कर्मणा द्वारा ही पता चलता है कि ये आत्मा है कौन सी एग्जैक्टली। आप अगर हिम्मत रखेंगे आपको मदद मिलेगी ही मिलेगी। फिर ये भी देख लेना कि अभिमान और ये सब चीजें कैटेगरी ना आ जाए, ठीक है, इसमें कमी नहीं रखते। चाहे एक वर्ष का बच्चा हो, चाहे पचास वर्ष का बच्चा हो, चाहे सरेंडर हो, चाहे प्रवृत्ति वाले हो, अधिकार समान है, लेकिन विधि से प्राप्ति है। तो ईश्वरीय विधान को समझाना, समझाना यह ईश्वरीय विधान कि किस विधान के आधार पर यह तय किया जाता है कि इसे क्या मिल रहा है। इसीलिए जो ये देखते रहते हैं इसको इतना क्यों, उसको इतना क्यों, वो ये देख लें कि उसकी हिम्मत कितनी है। जितना जो करेगा उतना ही वो पाएगा। जो ये कह कर रहे कि मैंने ज्यादा किया है, तो यही उसका अभिमान उसको पीछे कर देता है। ओके, तो ईश्वरीय विधान को समझाना। यज्ञ शिव Baba का है, यज्ञ में आप निमित्त मात्र हो, सब कुछ नहीं हो। ये सोच के कि मेरे बिना तो यज्ञ चलना ही नहीं है, इस गलत फहमी में मत कभी आना। कर रहे हैं आपका भाग्य है, लेकिन करने का एहसास कभी मत जताना, नहीं तो विधि का विधान बदल जाता है। ओके।
ओम शांति।